Hey guys, welcome back to MovieZoid and इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Doctor Strange Multiverse of Madness movie के सेकंड ट्रेलर के बारे में और इस ट्रेलर का डिटेल ब्रेकडाउन करने वाले हैं। इस वाली वीडियो में तुम लोगों को सारी डिटेल्स के बारे में बताने वाला हूँ इस ट्रेलर की। तो तुम लोग यार वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना और तुम लोग चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे तुम लोग ऐसी अमेजिंग मूवीज और वेब सीरीज को मिस ना कर पाओ। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस तुम लोगों ने ट्रेलर तो पहले ही देख लिया होगा यार, इसलिए ट्रेलर के बारे में सब कुछ बता के मैं तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं करने वाला। इसलिए सबसे पहले यार डिटेल्स की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं यार पहले ही सीन की, जिसमें डॉक्टर स्ट्रेंज हमें टूटे हुए सैंक्टम सैंक्टोरम के पास में खड़ा हुआ दिखता है, जो कि डिस्ट्रॉय हो रहा होता है। तो गाइस फैन थ्योरीज की माने तो ऐसा भी हो सकता है कि जो मेन टाइमलाइन है एमसीयू की, उसमें ऐसा नहीं हो रहा है यार, डॉक्टर स्ट्रेंज कोई और सी रियलिटी में गया होगा, कोई और सी टाइमलाइन में गया होगा जिसमें यार पूरा ही वर्ल्ड डिस्ट्रॉय हो रहा है, सैंक्टम सैंक्टोरम भी डिस्ट्रॉय हो रहा है। तो यार ये वहीं का सीन है। और उसके अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि अमेरिका शेविस को किसी क्रिएचर ने पकड़ रखा होता है और यार जो डॉक्टर स्ट्रेंज का दूसरा वेरिएंट होता है डिफेंडर स्ट्रेंज, वो और अमेरिका शेविस किसी पोर्टल में नीचे की तरफ गिर रहे होते हैं। और हो सकता है इस डिफेंडर स्ट्रेंज किसी ने गंदे भर दिए हों, क्योंकि यार उसके फेस पे कट देख के ऐसा लग भी रहा है। तो अमेरिका शेविस ने पोर्टल बनाया होगा डिफेंडर स्ट्रेंज को बचाने के लिए, वहां से भागने के लिए। एंड नेक्स्ट सीन में हमें कामाताज पे अटैक होता हुआ दिखाया जाता है। एक बादल फ्लोट कर रहा होता है कामाताज के ऊपर और सारे मैजिशियंस बाहर आ जाते हैं और डॉक्टर स्ट्रेंज से रोकने की कोशिश करता है, बट यार वो नहीं रोक पाता, वो खुद भी इंजर्ड हो जाता है वहाँ पे। एंड यहाँ पे दोबारा से वही यूनिवर्स दिखाया जाता है जहाँ पे सारी बिल्डिंग डिस्ट्रॉय हो रही होती है, सब कुछ डिस्ट्रॉय हो चुका होता है इस यूनिवर्स में। और ऐसा ही कुछ हम लोगों ने what if के डॉक्टर स्ट्रेंज वाले एपिसोड में भी देखा था। एंड यहाँ पे again Doctor Strange and Wanda की कन्वर्सेशन दिखाई जाती है। तो डॉक्टर स्ट्रेंज वांडा से पूछता है कि तुम्हें कितना पता है मल्टीवर्स के बारे में, तो वांडा बताती है कि विजन की कुछ थ्योरीज थी कि मल्टीवर्स बहुत ज़्यादा डेंजरस है। एंड इसके तुरंत बाद बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग सीन आता है, इसमें यार डॉक्टर स्ट्रेंज को हम हैंडकफ्स में बंधा हुआ देखते हैं। एंड गाइस इन हैंडकफ्स को देख के ही पता चल रहा होता है बहुत ज़्यादा हाई टेक्नोलॉजी है यहाँ पे। एंड नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कुछ अल्ट्रॉन बॉट्स डॉक्टर स्ट्रेंज को इल्यूमिनाटी के मेंबर्स के पास ले जा रहे होते हैं। एंड वहीं पे यार हम Professor X की भी आवाज़ सुनते हैं। तो यार तुम लोगों को पता ना हो तो इल्यूमिनाटी एक सीक्रेट सुपर हीरोज का ग्रुप होता है कॉमिक्स में। एंड इसके जो मेंबर्स होते हैं वो तुम्हें स्क्रीन पर दिख ही रहे होंगे और इसका मेंबर यार आयरन मैन भी होता है। तो एंड गाइस यहाँ पे हमें देखने को मिल सकता है अपना आयरन मैन का दूसरा वेरिएंट, मतलब दूसरा आयरन मैन देखने को मिल सकता है जो कि टॉम क्रूज वाला आयरन मैन है। एंड गाइस जो हमें दूसरा वेरिएंट देखने को मिलेगा आयरन मैन का, इसके यूनिवर्स में बिल्कुल उल्टा हुआ था, डॉक्टर स्ट्रेंज ने स्नैप किया था एंड आयरन मैन बच गया था यहाँ पे। और यही आयरन मैन यार मेंबर भी है इल्यूमिनाटी के ग्रुप का। एंड इसके बाद वाले सीन में हम अमेरिका शेविस को और डॉक्टर स्ट्रेंज को एक रियलिटी से दूसरी रियलिटी में जंप करते हुए देखते हैं। एंड गाइस यहाँ पे ये डायनासोर वाली रियलिटी में भी जाते हैं और उसके बाद यार कोई एनिमेशन वाली रियलिटी होती है उसमें भी जाते हैं। एंड गाइस इसके बाद हमें एक और अमेजिंग सीन देखने को मिलता है जिसमें वांडा किसी से फाइट कर रही होती है और वांडा जैसे फाइट करती है यार उसका तो मतलब चेहरा दिखाया नहीं, उसे सही से दिखाया नहीं गया। एंड गाइस जैसा कि मुझे लगता है ये अपना टॉम क्रूज वाला आयरन मैन हो सकता है जो कि वांडा से फाइट कर रहा है। एंड यहाँ पे एक और पॉसिबिलिटी निकल के आती है कि ये कैप्टन मार्वल भी हो सकती है जो कि वांडा से फाइट कर रही है। और अगर मैं अपनी मेन यूनिवर्स की कैप्टन मार्वल की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ ऑल्टरनेट कैप्टन मार्वल की वेरिएंट की, जो कि यार मोनिका रैम्बो हो सकती है। एंड नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि डॉक्टर स्ट्रेंज का बड़ा सा स्टैचू बना होता है सैंक्टम सैंक्टोरम के सामने।
तो यार ये वही यूनिवर्स है जहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज ने स्नैप किया था आयरन मैन की जगह, तो डॉक्टर स्ट्रेंज यहाँ पे लोगों का हीरो बन गया होता है। एंड यहाँ पे हम वांडा की आवाज़ भी सुनते हैं बैकग्राउंड में, जो कि डॉक्टर स्ट्रेंज से कह रही होती है कि तुम अगर यूनिवर्स के रूल्स तोड़ते हो यूनिवर्स को बचाने के लिए तो तुम हीरो बन जाते हो, और ऐसे ही जब मैं करती हूँ तो मैं सबकी एनिमी बन जाती हूँ, तो बहुत ज़्यादा गलत बात है। एंड इसके बाद हम दो वांडा को देखते हैं, इनमें से एक वांडा अपने यूनिवर्स की होती है जो कि स्कारलेट विच फॉर्म में होती है और वेस्ट व्यू वाले घर में रो रही होती है। एंड जो दूसरी वांडा है वो ऑल्टरनेट यूनिवर्स की वांडा हो सकती है। एंड इसके अगले सीन में वांडा किसी से फाइट कर रही होती है और अपना केओस मैजिक यूज़ करती है। एंड तभी हमें एक बहुत ही अमेजिंग सा जूम इन शॉट देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे हो सकता है वांडा की फाइट Professor X से होगी, जो कि अपनी पावर्स का यूज करके वांडा के माइंड में घुस रहे हैं, और ऐसे शॉट्स हमने पहले एक्समैन में भी देखे हुए हैं। एंड वांडा की पावर्स भी माइंड कंट्रोल वाली हैं, तो यार इन दोनों की फाइट देखने में तो बहुत ज़्यादा मजा आएगा। एंड इसके बाद हमें बहुत ही ज़्यादा तबाही सीन देखने को मिलता है जिसमें डॉक्टर स्ट्रेंज का ज़ॉम्बी फाइट वर्जन दिखाया जाता है। एंड जो सुपर बोल में टीवी स्पॉट रिलीज हुआ था थर्टी सेकंड का Doctor Strange Multiverse of Madness का, उसमें हमें क्लियर लुक देखने को मिला था डॉक्टर स्ट्रेंज के ज़ॉम्बी फाइट वर्जन का। एंड ये जो ज़ॉम्बी में ट्रांसफॉर्म हो रहा है ये अपना मेन टाइमलाइन वाला डॉक्टर स्ट्रेंज नहीं है, ये डिफेंडर स्ट्रेंज है जो कि ज़ॉम्बी में ट्रांसफॉर्म हो रहा है। और डिफेंडर स्ट्रेंज का भी क्लियर लुक दिखाया गया है टीवी स्पॉट वाले ट्रेलर में। तो यहीं पे ट्रेलर एंड हो जाता है। एंड बहुत ही ज़्यादा बवाल ट्रेलर था यार, बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज थे ट्रेलर में ही। तो मूवी तो बहुत ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है। और तुम लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, जिससे तुम लोग ऐसी अमेजिंग मूवीज और वेब सीरीज को मिस ना कर पाओ। तो चलो मिलता हूँ तुमसे अगली वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। Bye guys.